हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का welcome है Nothing Impossible के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में एग्जाम 2022 और 23 के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसके साथ ही साथ करंट टाइम में जो आपका एग्जाम चल रहा है उसके भी पॉइंट ऑफ व्यू से उच्च शिक्षा प्रणाली वाले यूनिट से, जिसको इंग्लिश में हायर एजुकेशन कहा जाता है, तो S I Q के पार्ट 3 को हम कवर करने वाले हैं, यानी कि सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विथ उसके साथ ही जो डिटेल्स होते हैं क्वेश्चन के पॉइंट टू पॉइंट वो भी मैं बताने का प्रयास करता हूं, क्वेश्चन को भी एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपको आंसर देने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। तो यहाँ पर सभी प्रश्नों को जो मैं आपको आज के इस वीडियो में कराने वाला हूँ, सभी को प्रैक्टिस सेट की तरह अटेम्प्ट करना है और सभी क्वेश्चन का जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास करना है। बाकी मैं प्रयास करूंगा कि जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न इसमें मैं करा रहा हूं उनके कुछ डिटेल्स आपको बताता हुआ चलूं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि ये जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूं ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसके साथ ही साथ मैं जो डिटेल्स आपको बता रहा हूं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा और सारे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से अटेम्प्ट करिएगा। और वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगता है क्वेश्चन को टाइप करने में, तो आप अच्छे तरीके से देखें। अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है तो हमारा जो है यहाँ पर वीडियो बनाना पूरी तरीके से सफल हो जाएगा, इसलिए आप अच्छे तरीके से जो है सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा और इसमें पूछा जा रहा है कि विश्वविद्यालय और विश्वविद्यालय स्तर के संस्थानों को निम्नांकित में से किस श्रेणी में रखा जाता है, ये आपको यहाँ पर बताने का प्रयास करना है। सभी क्वेश्चन मैंने अच्छे लेवल के क्वेश्चन रखे हैं, ईजी क्वेश्चन मैंने आज इस वीडियो में नहीं रखा है। जैसा कि आप बोलते हैं कि सर थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल अच्छा होना चाहिए, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ। अब यहाँ पर बेसिकली आपको बताने का प्रयास करना है कि विश्वविद्यालय और विश्वविद्यालय स्तर के संस्थानों को निम्नांकित श्रेणी में आपको रखना है। अच्छे से जो है नीचे की तरफ आप रख सकते हैं या एक श्रेणीकृत जो आपका विश्वविद्यालय है उस क्रम में इसको सजाना है। अब देखिए, केंद्रीय विश्वविद्यालय दिया गया है, राज्य विश्वविद्यालय, निजी विश्वविद्यालय, मानित विश्वविद्यालय, उच्च शिक्षा संस्थान दिया गया है, सिविल क्षेत्र संस्थान। अब नीचे ये कूट दिया गया, इस कूट में से ही आपको अपना क्या करना है, राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। इससे पिछला वीडियो जो मैंने आपको प्रोवाइड किया था उसमें मैंने आपको विश्वविद्यालय कितने प्रकार के होते हैं वो भी मैंने बताया था, और उसमें जो डीम्ड यूनिवर्सिटी है या मानित विश्वविद्यालय उसके बारे में भी मैंने डिटेल आपको बताया था। तो उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ईजिली बता पाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो सबसे पहले तो आपका केंद्रीय विश्वविद्यालय आता है और छात्रों का ज़्यादातर अप्रोच इसी विश्वविद्यालय में एडमिशन लेना होता है। अगर नहीं मिल पाता तो राज्य विश्वविद्यालय में वो एडमिशन लेते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे राज्य विश्वविद्यालय आता है और तीसरे नंबर पे निजी विश्वविद्यालय यानी कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और चौथे नंबर पर आपका मानित विश्वविद्यालय यानी कि डिम्ड यूनिवर्सिटी आपका आता है। तो ये क्रम आपका सही है विश्वविद्यालयों के अंतर्गत। अब देखिए यहाँ पर कूट में आपको देखना है जो क्रम यहाँ पर बना है कि कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो क्रम दिया गया है एक दो तीन चार इस तरीके से ये क्रम दिया गया है जो कि हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए मैंने कल के वीडियो में आपको जो विश्व रैंकिंग थी विश्वविद्यालयों की, उसमें मैंने आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी के बारे में, जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी के बारे में मैंने बताया कि उनका क्या स्थान रहा है 2022 की विश्व विश्व की जो है विश्वविद्यालयों की रैंकिंग में। और ये रैंकिंग किसके द्वारा जारी की जाती है, तो लंदन में स्थित जो है वैश्विक उच्च शिक्षा विश्लेषक जिसका नाम है क्वाक्वेरली साइमंड्स, इनके द्वारा जो है विश्व में जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनकी रैंकिंग जारी की जाती है। लेकिन अच्छी ये बात है कि भारत में जो आपके उच्च तकनीकी शिक्षण संस्थान हैं उनके परफॉर्मेंस में काफ़ी बेहतरी देखने को मिली है। तो मैं चार जो है उच्च तकनीकी शिक्षण संस्थान के बारे में बताऊंगा जिनकी रैंकिंग में सुधार हुआ है, उन्हें याद करना है क्योंकि विश्वविद्यालय के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। देखिए इन तकनीकी संस्थानों में सबसे पहले नंबर पे जिसको मैंने रखा है, इसका स्थान जो है विश्व की जो रैंकिंग हुई है विश्वविद्यालयों में उसमें 155वां स्थान है। देखिए ये आपकी तकनीकी शिक्षण संस्थान के बारे में मैं बता रहा हूँ, विश्वविद्यालय के बारे में अभी नहीं मैं बता रहा, कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था। तो याद रखना है कि बेंगलुरु के जो है भारतीय विज्ञान संस्थान, जिसको यहाँ पर शॉर्ट में मैं लिख देता हूँ I S C इस तरीके से कहा जाता है, और इसे जो है सबसे तेज़ी से उभरता जो है विश्वविद्यालय बताया भी जा रहा है और इसका जो स्थान है 155वां स्थान इसको मिला है इस रैंकिंग में। और उसके बाद से जो है आपका आईआईटी बॉम्बे है, इसको जो है 172वां स्थान मिला है इस रैंकिंग में, 2022 की रैंकिंग में बता रहा हूँ। इसके साथ ही साथ आईआईटी जो दिल्ली है आपका, उसका जो रैंकिंग यहाँ पर हुआ है 174वां रैंकिंग यानी 174वां स्थान मिला है। और इसके साथ ही साथ आगे आपका जो है आईआईटी कानपुर है जिसको 264वां स्थान मिला है इस रैंकिंग में, और जो आईआईटी रुड़की है उसको 369वां रैंकिंग यहाँ पर मिला है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आपको याद रखना है। देखिए जो भी डिटेल्स है मैं संभवतः बताने का प्रयास करूंगा, और कुछ छूटता भी है या कुछ आपको क्लियर भी नहीं होता है तो भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, वहां पर भी मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। उम्मीद है कि सारी डिटेल्स आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गई। इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी आप सभी ने कमेंट बॉक्स में बताया है। तो अब आइए अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं।
अगला क्वेश्चन देखने से पहले अगर आप UGC NET exam की प्रिपरेशन करते हैं और न्यू एस्पिरेंट हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी यहाँ पर लेकर आया हूँ, क्योंकि आईएफएस इंस्टीट्यूट के तरफ से जो है जो रिवैल्यूएशन के बारे में मैंने बताया था, अगर आप UGC NET paper 1 की और पेपर 2 की प्रॉपर वे में तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिलने वाला है Paper 1 और पेपर 2 के कोर्स के लिए। अब देखिए यहाँ पर ये जो कोर्स है आपको Paper 1 के लिए एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का ये कोर्स आपको मिल रहा है 6 मंथ के लिए। उसी प्रकार से 3000 का Paper 1 का ये कोर्स है बा-, 12 मंथ के लिए है आपका, और 4000 रुपये में आपका 24 मंथ के लिए। इसी प्रकार से पेपर 2 का यहाँ पर आप प्राइस देख सकते हैं। बाकी ये प्रीवियस जो आपके प्राइस हैं ये भी आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा आपको डिस्काउंट यहाँ पर मिलने वाला है। इन कोर्स को लेके आप प्रॉपर वे में तैयारी करके अपनी UGC NET exam clear करने की सफलता को सुनिश्चित कर सकते हैं। और भी अधिक आप जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डिटेल्स दे दूंगा, आप कांटेक्ट करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 2। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि विश्व में भारत की विशालतम उच्च शिक्षा प्रणाली किन देशों के बाद आती है। यहाँ पर कुछ देशों के नाम दिए गए हैं जिनको आपको गौर करना है, लेकिन बताना है कि किन देशों के बाद भारत के अंदर की जो उच्च शिक्षा प्रणाली है वो आती है। नीचे दिए गए इन चार विकल्पों में से आपको अपना राइट आंसर बताने का प्रयास करना है। देखिए वीडियो को पॉज करके अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि वीडियो कंटिन्यूअस चलती रहेगी। आपके पास जो है पॉज करने का बटन होता है उसे पॉज करिए, इत्मीनान से प्रश्न को समझिए और अपना राइट आंसर बताइए। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एक तो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा, दूसरा आपका चीन हो जाएगा। पहले नंबर पे संयुक्त राज्य अमेरिका का उच्च शिक्षा प्रणाली तंत्र जो है विश्व में आता है, दूसरे पायदान पे चीन का आता है, और विश्व में जो तीसरा स्थान रखता है उच्च शिक्षा प्रणाली के मामले में वो भारत का स्थान आता है। ये आपको याद रखना है। मान लीजिए भारत के बारे में यहाँ पर पूछा गया, इस तरीके से पूछ लिया जाएगा कि पहले स्थान पे उच्च शिक्षा प्रणाली तंत्र के मामले में कौन सा देश है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरे नंबर पे चीन, ये आपको याद रखना है। कुछ और डिटेल्स है उसे भी आपको याद रखना है, जैसे कि बीते 50 वर्षों में जो है देश के अंदर जो है विश्व विश्वविद्यालयों की संख्या में जो है 11.6 गुना की बढ़ोतरी हुई है। अगर बात कर ले महाविद्यालयों के बारे में तो इसमें 12.5 गुना वृद्धि हुई है, विद्यार्थियों की संख्या में 60 गुना की वृद्धि हुई है और शिक्षकों की संख्या में 25 गुना की वृद्धि हुई है। तो इस इसीलिए जो है अभी विश्व में जो हमारा स्थान है वो जो तीसरा स्थान है आपका उच्च शिक्षा प्रणाली के मामले में। तो उम्मीद करता हूं आपको डिटेल्स अच्छे तरीके से क्लियर हुए होंगे और जो राइट आंसर आपका यहां पर बन जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि पहला और तीसरे के बाद जो है हमारे देश का जो है उच्च शिक्षा प्रणाली में स्थान आता है, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन के बाद। आपने सही आंसर बताया होगा, ये मुझे पूरी तरीके से भरोसा है। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 3। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि विपक्ष का नेता उन समितियों का एक सदस्य होता है जो चयन करती हैं, क्या चयन करती हैं ये आपको यहाँ पर देखना है और नीचे दिए गए इन कूटों में से आपको अपना राइट आंसर बताने का प्रयास करना है कि विपक्ष का नेता किन समितियों का एक सदस्य होता है जो चयन करती है। अब देखिए ये क्वेश्चन आपको लग रहा है कि हायर एजुकेशन में इस तरह का क्वेश्चन कैसे आ गया, तो आपको याद रखना है कि उच्च शिक्षा प्रणाली का जो हमारा सिलेबस है उसी के अंतर्गत आपका एक टॉपिक मेंशन है नीतियां, सुशासन, राजनीति और प्रशासन, तो उसी के अंतर्गत ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका एक तो पहला यहाँ पर हो जाएगा, अ, केंद्रीय सूचना आयुक्त का, और उसके बाद से आपका दूसरा एक हो जाएगा केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का, और उसके बाद से एक तीसरा हो जाएगा राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष का। तो विपक्ष का नेता उन समितियों का एक सदस्य होता है जो चयन करती हैं केंद्रीय सूचना आयुक्त का, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का और राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष का। तो याद रखना कि पहला, दूसरा, तीसरा सही है, जो कि आपका किसमें दिया गया है ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पर, सॉरी ये ऑप्शन नंबर डी में आपका नहीं दिया गया, पहला, दूसरा, तीसरा, ये दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में, जो कि यहाँ पर गलती से टाइप हो गया, दो विकल्प यहाँ पर बी का बन गया, कोई बात नहीं है, लेकिन पहला, दूसरा, तीसरा जिसमें सही होगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, चाहे यहाँ पर ए बी सी अल्फाबेट में कोई भी विकल्प बना दे। याद रखना है पहला, दूसरा, तीसरा, जो कि यहाँ पर नीचे दिया गया, यहाँ पर सी ऑप्शन इस तरीके से होना चाहिए, लेकिन आपको याद रखना है थोड़ी सी मिस्टेक यहाँ पर टाइप में हो गई, लेकिन कोई बात नहीं, राइट आंसर आपका ये होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 4। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि जेंडर बजटिंग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, किसके संदर्भ में, जेंडर बजटिंग के संदर्भ में, और कौन सा कथन सही है उसका चुनाव करना है, और नीचे दिए गए इन चार विकल्पों में से आपको अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। तो सही आंसर आप सभी, अ, कमेंट बॉक्स में अपना जवाब दें। यहाँ पर जो है इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है एक तो आपका यहाँ पर दूसरा हो जाएगा और उसके बाद से चौथा आपका सही हो जाएगा। दूसरा आपका यहाँ पर दिया गया, इसमें महिलाओं पर सरकार के बजट के प्रभाव का मूल्यांकन किया जाता है, और उसके बाद से जो चौथा आपका यहाँ पर दिया गया यह एक और बजटिंग नवोन्मेष है, यानी नया एक बजटिंग नवोन्मेष है। इसमें बेसिकली महिलाओं के सशक्तिकरण के ऊपर जो है बजट एक तरीके से बनाया जाता है और उस पर खर्च किया जाता है। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स मैं बता देता हूँ। देखिए जेंडर बजट आयोजना में जो है कार्यक्रम नीति, अ, निर्माण, लक्षित वर्गों की आवश्यकताओं का आकलन, वर्तमान नीतियों और दिशा निर्देशों की समीक्षा, संसाधनों का आवंटन, कार्यक्रमों का कार्यान्वयन, परिणामों का आकलन, संसाधनों की प्राथमिकताओं का पुनर्निर्धारण जैसी विभिन्न चरणों में महिलाओं के परिप्रेक्ष्य को ध्यान में रखा जाता है। तो बेसिकली महिला सशक्तिकरण के लिए आपका जेंडर बजटिंग होता है। तो I hope कि आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। तो इसमें महिलाओं पर सरकार के बजट का क्या प्रभाव रहा है उसका मूल्यांकन किया जाता है। और यह एक और बजटिंग नवोन्मेष है, ये भी आपको याद रखना है, जो कि इसमें किस में दिया गया है, ये आपका ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, दूसरा और चौथा आपका सही है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी ने option A right answer comment box में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भारत में नागरिक केंद्रित प्रशासन में निम्नलिखित में से कौन सी बाधाएं हैं। नागरिक केंद्रित प्रशासन में कौन सी बाधाएं हैं, उसके संदर्भ में यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है उनका चुनाव करना है और नीचे दिए गए इन चार विकल्पों में से आपको अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। सभी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने क्वेश्चन का लेवल भी अच्छा रखा है, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा क्वेश्चन का लेवल कैसा है। अब देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा। पहला यहाँ पर दिया गया सरकारी नौकरशाहों की सख्त और अन्वय अभिवृत्ति, और उसके बाद से दूसरा है कानूनों और नियमों का अप्रभावी कार्यान्वयन। तो भारत में नागरिक केंद्रित प्रशासन यानी कि जो आपका लोकतंत्र है उसकी बात की जा रही है, इन सभी में क्या बाधाएं आपको ज़्यादातर देखने को मिलती हैं। तो देखिए ज़्यादातर आपको क्या फेस करने को मिलता है, अगर आप किसी सरकारी दफ्तर या सरकारी कार्यालय में काम कराने जाते हैं तो वहाँ के जो नौकरशाह होते हैं, जो कर्मचारी होते हैं, आपसे अच्छे तरीके से ट्रीट नहीं करते हैं, अनमय अभिवृत्ति उनकी होती है। तो ये आप सभी जरूर फेस किए होंगे जब सरकारी दफ्तर या कार्यालय में या तो आप यूनिवर्सिटी में भी अपना कोई काम कराने स्वयं से जाते हैं तो देखते होंगे आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर घुमाया जाता है और आपका काम सही तरीके से नहीं हो पाता है। फिर आप किसी और व्यक्ति को लेके जाते हैं सोर्स पे, तब जाके मतलब डायरेक्टली कोई व्यक्ति किसी काम को कराने सरकारी विभाग में चला जाए और सही तरीके से कराकर वापस हो जाए, वो बहुत ही कम हो पाता है। बाकी कानूनों और नियमों का अप्रभावी कार्यान्वयन जो है यहाँ पर देखने को मिलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी ने इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से डीम्ड विश्वविद्यालय के विषय में कौन सा कथन सही है। देखिए कल के वीडियो में यानी इससे पहले वाला जो मैंने पार्ट टू आपको प्रोवाइड किया था, पार्ट टू, उसमें मैंने डीम्ड विश्वविद्यालय के बारे में बहुत कुछ डिटेल आपको बताया था और मुझे भरोसा है कि आपको याद भी होगा। अगर थोड़ा सा भी जो मैंने बातें आपको बताई थी अगर याद कर पा रहे होंगे तो आप इसका आंसर बहुत ही ईजिली कमेंट बॉक्स में दे पाएंगे। और यहाँ पर कूट जो दिया गया इसमें से आपको अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का, वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा और तीसरा और चौथा। देखिए आपको याद आ रहा होगा कि इसके बारे में मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि डीम्ड विश्वविद्यालय अपना पाठ्यक्रम तथा पाठ्यचर्या स्वयं बना सकते हैं और इसके साथ साथ वे दाखिला तथा शुल्क के विषय में अपने दिशा निर्देश खुद से बना सकते हैं, वे उपाधि भी प्रदान कर सकते हैं। ये बातें मैंने आपको उस वीडियो में बताई थी, इसलिए मैं कह रहा था कि इसका राइट आंसर आप बहुत ही आसानी के साथ दे पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि उच्च शिक्षा के वैश्वीकरण के निम्नलिखित में से कौन-कौन से अवगुण है, ये आपको बताना है। उच्च शिक्षा का वैश्वीकरण हो रहा है और इसमें क्या-क्या अवगुण है उसके संदर्भ में यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इसको अच्छे तरीके से आपको समझना है। और उसके बाद नीचे दिए गए इस कोट में से इन चारों विकल्प, विकल्पों में से जो है अपना राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास करना है। तो सही आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, एक तो आपका दूसरा यहाँ पर हो जाएगा शिक्षा में अभिजात्य को बढ़ावा, और उसके बाद से तीसरा हो जाएगा शिक्षा का वस्तुकरण करना, और चौथा आपका हो जाएगा शिक्षा की लागत में बढ़ोतरी। तो ये जो है जब भी उच्च शिक्षा का वैश्वीकरण हो रहा है तो इसमें अवगुण के रूप में एक तो आपका शिक्षा में अभिजात्य को बढ़ावा मिल रहा है, शिक्षा का वस्तुकरण हो रहा है, यानी कि शिक्षा को एक प्रोडक्ट या वस्तु के रूप में देखा जा रहा है जिसका एक बेहतर मूल्य जो है जो भी संस्थान है, विश्वविद्यालय है, वो लेना चाह रहे हैं, ये आपको देखने को मिल रहा है। अगर सरकारी संस्थान नहीं होगा तो अगर आप प्राइवेट स्कूलों में आप खुद पढ़ने जाओ या बच्चों को पढ़ाने के लिए भेजें तो वहाँ पर आपको पता है कितना ज़्यादा फीस जो है चार्ज किया जाता है, और शिक्षा की लागत में निरंतर ये जो बढ़ोतरी हो रही है ये भी जो है उच्च शिक्षा के वैश्वीकरण के अवगुण के अंतर्गत आपका आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दो तीन चार दिया गया है जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि उच्च शिक्षा की संस्थाओं में राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्ययन परिषद नैक द्वारा निम्नलिखित में से किस संकेंद्रक मूल्य को बढ़ावा दिया गया है, ये आपको इन सभी में से बताने का प्रयास करना और नीचे एक कूट बनाया गया है, इन चारों विकल्पों में से ही आपको अपना जवाब देने का प्रयास करना है। तो क्वेश्चन बहुत ही अच्छे लेवल का है, तो इसका जवाब आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर देने का यहाँ पर प्रयास करें। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर होगा वो एक तो आपका पहला हो जाएगा राष्ट्रीय विकास में अवदान, और फिर उसके बाद से आपका दूसरा हो जाएगा यहाँ पर विद्यार्थियों में वैश्विक प्रवणताओं का संपोषण करना, और उसके बाद से तीसरा हो जाएगा विद्यार्थियों और अध्यापकों में मूल्य व्यवस्था विकसित करना। ये जो है उच्च शिक्षा की संस्थाओं में राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्ययन परिषद का जो है संकेंद्रक मूल्य को जो है बढ़ावा देने के रूप में किया जा रहा है। आपको याद रखना, राष्ट्रीय विकास में अवदान, विद्यार्थियों में वैश्विक प्रवणताओं का संपोषण और विद्यार्थियों और अध्यापकों में मूल्य व्यवस्था को विकसित करना। अब देखिए एक दो तीन यहाँ पर सही है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी में आपने नैक का फुल फॉर्म यहाँ पर देख लिया, इंग्लिश में भी मैं बता देता हूँ, तो क्योंकि किसी भी तरीके से फुल फॉर्म भी आपसे पूछ लिया जाता है, तो इंग्लिश में इसको जो है national assessment and accreditation council बोला जाता है। और कि इस, इसकी स्थापना के बारे में मैं आपको बता दूं तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी, ये आपको याद रखना। मुख्यालय इसका बेंगलोर में स्थित है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद से इसके बारे में कुछ और डिटेल्स मैं बता दूं तो उसे आपको याद रखना है कि इस जो है बोर्ड का काम क्या है, संस्थान का काम क्या है।
तो आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्ययन परिषद संस्थान के गुणवत्ता दर्जे को समझने के लिए जो है विश्व महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों अथवा अन्य मान्यता प्राप्त संस्थानों जैसे कि उच्चतर शिक्षा संस्थानों में जो है एच आई आई मूल्यांकन तथा प्रत्ययन की व्यवस्था करता है। कौन करता है? नैक करता है। नेशनल असेसमेंट एक्रेडिएशन काउंसिल का ये काम है, याद रखना है। इसका फुल फॉर्म भी बताया मैंने, स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है ये भी मैंने डिटेल बताने का प्रयास किया। बाकी और भी कुछ समझ में नहीं आता तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान रूसा के निम्नलिखित में से क्या उद्देश्य हैं, ये आपको इन सभी में से बताने का प्रयास करना है और नीचे दिए गए कूट में से आपको अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए रूसा का फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है। फुल फॉर्म तो हिंदी में यहाँ पर ऑलरेडी दिया गया है, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, इंग्लिश में भी इसको इसी प्रकार से बोला जाता है। तो इसका उद्देश्य क्या है ये आपको बताने का प्रयास करना है। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर होगा, इसमें एक तो आपका सबसे पहला हो जाएगा जो उद्देश्य है आपका सरकारी संस्थाओं की समग्र गुणवत्ता में सुधार करना, और इसके साथ ही साथ जो है आपका यहाँ पर दूसरा हो जाएगा गुणवत्तापूर्ण संकायों की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करना, और इसके साथ ही साथ आपका तीसरा हो जाएगा वर्तमान स्वायत्त महाविद्यालयों के उन्नयन के माध्यम से नई संस्थाएँ सृजित करना। तो ये रूसा का उद्देश्य है, यानी कि राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान का यहाँ पर उद्देश्य है। देखिए ये केंद्र सरकार के द्वारा प्रायोजित एक योजना है और यह व्यापक योजना समानता, पहुंच और उत्कृष्टता के लक्ष्यों को प्राप्त करने के उद्देश्य से राज्य सरकार के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों का वित्त पोषण करने के लिए मिशन मोड में ये काम करती है, याद रखना है। और ये योजना कब शुरुआत की गई थी इसके बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। बाकी आपको क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हुआ होगा और राइट आंसर आप सभी ने कमेंट बॉक्स में बताया। तो एक दो तीन यहाँ पर राइट आंसर है जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी में यहाँ पर दिया गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर दस और ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। देखिए इसमें बोला जा रहा है कि शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश में किन आधारों पर किए जाने वाले पक्षपात का संवैधानिक रूप से निषेध किया गया है, ये आपको इन सभी में से बताने का प्रयास करना। और नीचे एक कूट बनाया गया है चार विकल्पों का, इसमें से आपको अपना राइट आंसर बताने का प्रयास करना है। इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, पहला और उसके बाद से दूसरा और उसके बाद से यहाँ पर तीसरा। धर्म, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर किसी भी शैक्षणिक संस्थान में प्रवेश देने से आप वंचित जो है किसी भी व्यक्ति को नहीं कर सकते, ये संवैधानिक रूप से निषेध है। और ये किसमें बताया गया है? अनुच्छेद उनतीस दो में इसके बारे में विवरण आपको देखने को मिलता है। इसमें बताया गया है कि इन सभी के आधार पे किसी भी संस्थान में प्रवेश पाने से किसी भी नागरिक को केवल धर्म, मूल वंश, जाति और भाषा अथवा इनमें से किसी भी आधार के रूप में जो है वंचित नहीं किया जा सकता।
तो उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया। भाषा इसमें एक आप ऐड कर लीजिएगा, अगर मान लीजिए भाषा भी ऐड करके इस प्रकार से क्वेश्चन बना के पूछा जाए तो आपको याद रखना, मान लीजिए जन्म स्थान न दे, लिंग न दे, तो आपको याद रखना कि धर्म, लिंग, जन्म स्थान, भाषा, इसके आधार पे आप किसी भी शैक्षणिक संस्थान में किसी भी व्यक्ति को वंचित नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि आप सभी ने राइट आंसर कमेंट बॉक्स में ऑप्शन नंबर बी बताया होगा। तो यहाँ पर हमारा ये वीडियो का सेशन कंप्लीट होता है और उम्मीद करता हूँ कि सभी क्वेश्चन आपने अच्छे तरीके से अटेम्प्ट किए होंगे और इन 10 प्रश्नों में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। कमेंट आप सभी बहुत कम करते हैं, देखिए कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे फीडबैक नहीं मिलेगा, जब फीडबैक नहीं मिलेगा तो मैं क्वालिटी इंक्रीज कैसे करूँगा, मुझे समझ में कैसे आएगा कि आपको किस तरीके के प्रश्नों की ज़रूरत है या क्या टॉपिक आपको अपना क्लियर करना है। तो कमेंट बॉक्स में लिख कर अपना फीडबैक जरूर दीजिए। मैं काफ़ी ज़्यादा मेहनत आप सभी के लिए करता हूँ, क्वेश्चन को टाइप करता हूँ, क्वेश्चन को सेलेक्ट करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा समय लगता है और अच्छे तरीके से मैं यहाँ पर, अ, वीडियो के फॉर्म में क्वेश्चन को आपको रिप्रेजेंट करने का प्रयास करता हूँ। ऐसा नहीं एक एक क्वेश्चन को देख सकते हैं आप डिटेल में, मैं यहाँ पर कलरिंग वाइज हर तरीके से हाईलाइट करके कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आए और आप इसका आंसर आसानी के साथ दे पाएँ। इतना डिटेल के साथ क्वेश्चन टाइप आपको परीक्षा में नहीं मिलता होगा। जब पेपर आप देने जाते हैं UGC NET का, कंप्यूटर पे ऑन करते हैं तो क्वेश्चन का विकल्प नीचे आपका एक बार में शो नहीं होता है, कुछ नीचे शो होता है, कुछ भाग कट जाता है। आपको स्क्रॉल डाउन करके ऊपर नीचे, ऐसे ऊपर नीचे करके स्क्रॉल डाउन और यहाँ पे साइड बार में स्क्रॉल डाउन करके पूरा क्वेश्चन आपको देखना होता है, उसके बाद से आप जवाब दे पाते हैं। एक बड़ी प्रॉब्लम है, तो इस पर उनको एनटीए को थोड़ा काम करना चाहिए, क्वेश्चन एक बार में ही डिस्प्ले पे शो हो, जिससे छात्रों को काफ़ी ज़्यादा आसानी हो प्रश्नों के उत्तर देने में। और उम्मीद है कि वीडियो का सेशन आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो कहीं से भी अच्छा लगा होगा तो आप लाइक करके या हमारे इस, अ, जो कार्य कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को हेल्प मिल जाए, तो इसके लिए अप्रिशिएट करने के लिए आप लाइक कर सकते हैं। शेयर करिए उन दोस्तों के साथ जिनको इन वीडियो की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। इसके साथ ही साथ चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके बगल में ये जो बेल आइकन का बटन होता है उसे आपको प्रेस कर लेना है न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए, क्योंकि हम ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको प्रोवाइड करते रहते हैं जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिले। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और एग्जाम रिलेटेड अपडेट भी चाहिए ऑथेंटिक वे में तो भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं वीडियो की अपडेट को पाने के लिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।